Hello friends, Assalamu alaikum. Welcome back to my YouTube channel Shahid Rashid. Hope all of you are doing well and safe. Friends, आज की शॉर्ट स्टोरी में मैं आपको कौवा और मोर, क्रॉ एंड पीकॉक की स्टोरी सुनाने वाला हूँ। आपको लग रहा होगा कि ये तो बच्चे वाली स्टोरी है, ये क्यों सुनाया जा रहा है और हम ये स्टोरी क्यों सुने। ये सब कहानी तो हम लोग वन और टू क्लास में सुन चुके हैं, तो आज हम ये स्टोरी से हमें सुनने से क्या फ़ायदा होगा। जब हमने बचपन में ये स्टोरी सुना था तो उस टाइम पे हमें moral of story सिखाया जाता था और हम उस moral of story को याद कर लिया करते थे, लेकिन हमें उस टाइम पे नहीं पता चल रहा था कि इस moral of story का लाइफ में कहाँ इम्प्लीमेंट होगा और कैसे होगा। लेकिन आज इस स्टोरी को सुनने से आप जब moral of story सुनेंगे, moral of story समझेंगे, तो आप अपने लाइफ में इम्प्लीमेंट कर सकेंगे और उस इम्प्लीमेंटेशन की वजह से आप अपने आप को सक्सेस की ओर ले जा सकते हैं, आप अपने आप को कामयाबी की ओर ले जा सकते हैं। तो ये स्टोरी सुनाने का मेन मोटो यही है कि हम सब अपनी लाइफ में अच्छे मोरल्स को इम्प्लीमेंट करें और सक्सेस हासिल करें। सो आए इस स्टोरी को सुनते हैं और इसके मोरल को, moral of the story को समझते हैं और अपने लाइफ में कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे और हम अपने आप को कामयाबी की ओर कैसे ले जा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये स्टोरीज पसंद आएगी। So let's start. एक जंगल में एक कौवा रहता था। वह उस जंगल में बहुत ही खुशी-खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार रहा था। एक दिन अचानक उसे किसी दूसरे पक्षी पर नज़र पड़ता है और उसे वह पक्षी बहुत ही सुंदर दिखता है। वह उस पक्षी के पास जाता है और उस पक्षी से पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है? पक्षी ने हंसकर जवाब दिया, मेरा नाम हंस है। कौवा बड़ा खुश हुआ और हंसकर हंस से कहता है, तुम तो बहुत सुंदर हो, तुम्हारा रंग भी सफ़ेद है, तुम्हें तो जिंदगी जीने में बहुत मज़ा आता होगा। हंस ने कहा, नहीं, मुझसे भी कोई और सुंदर है। अब कौवा हैरान हो गया और पूछा कि वो कौन है? तो हंस ने कहा, वो तोता है। अब कौवा ने तुरंत वहां से उड़कर तोते के पास गया और तोते को देखकर हैरान हो गया। उसके गर्दन लाल थे और बॉडी हरा था। वह देखकर बहुत खुश हुआ और तोते से कहा, यार तुम तो बहुत सुंदर हो, तुम तो बहुत खुश रहते होगे, तुम्हारा रंग कितना प्यारा है। इस पर तोते ने जवाब दिया, नहीं, मुझसे भी और भी सुंदर है। तो कौवा हैरान होकर पूछता है, तुमसे और भी ज्यादा सुंदर कौन है? तो उसने बोला, मोर। और कौवा वहां से उड़कर मोर को ढूंढने लगा। उसने कई दिनों तक मोर को ढूंढा पर उसे कहीं नहीं मिला। लेकिन एक दिन उसे पता चला कि मोर शहर के चिड़ियाघर में है और कौवा वहां चिड़ियाघर पहुंचा और वहां उसने मोर को पिंजड़े में देखा और बहुत से लोग मोर के साथ फोटो खिंचवा रहे हैं। यह देखकर कौवे को थोड़ी जलन हुई। कौवा ने मोर के पास गया और मोर से कहा, तुम्हारी जिंदगी में तो मजे ही मजे हैं, मोर उदास होकर कहा, किस बात के मज़े? मैं भले ही देखने में शानदार हूँ, सुंदर हूँ, लेकिन मेरी पूरी ज़िंदगी इस पिंजड़े में ही गुजरने वाली है। मोर ने कौवे से कहा, यार तुम बहुत खुशकिस्मत हो, तुम तो खुले आसमान में जीते हो, तुम्हारी जहां मर्जी है तुम वहां जा सकते हो, तुम तो आज़ाद हो, अपनी ज़िंदगी अपनी मर्जी से जी सकते हो। दोस्तों, एक बात हमेशा याद रखना, ज़िंदगी में कभी भी किसी से तुलना मत करना। अपनी तुलना दूसरे से करने से कोई फ़ायदा नहीं। हमें वो करना चाहिए जो हमारे अंदर की क्वालिटी है, जो हमें बनना है। अगर आप किसी से तुलना करते हैं तो आप उस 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 तरह के तो बन नहीं पाओगे, और जो आप बनने जिस जो आप में बनने की सलाहियत थी वो भी नहीं बन सकते, क्योंकि आप अपना टाइम बर्बाद कर चुके होते हैं। सो लाइफ में हमें किसी की लाइफ से तुलना नहीं करना चाहिए। इस स्टोरी का मोरल हमें क्या मिला? हर एक इंसान की ज़िंदगी में अच्छी और बुरी सारी चीज़ें हैं, तो हमें अपने अंदर के अच्छाई को देखना चाहिए, दूसरे के अंदर की अच्छाई को देखना चाहिए। हम दूसरे की लाइफ से हमें जलने की ज़रूरत नहीं है, दूसरे की लाइफ से ईर्ष्या करने की ज़रूरत नहीं है। हर लोगों को दूसरे की लाइफ लगती है कि अरे वाह, उसकी लाइफ कितनी अच्छी है, लेकिन जब आप उसके पास जाओगे तो पता चलेगा कि उसकी लाइफ में भी कितनी तकलीफ़ें, कितनी मुश्किलें हैं। तो हमें अपनी मुश्किलों को छुपाना चाहिए। हमें ज़रूरी नहीं है कि अपनी तकलीफ़ों को लोगों को बताना चाहिए, लेकिन जो हमें हमारा रब हमें जो कुछ भी दिया है उसके लिए हमें शुक्र अदा करना चाहिए। हमें अपने रब का शुक्र बजा लाने की ज़रूरत है और अपने आप को कामयाबी की ओर ले जाने की ज़रूरत है। सो दोस्तों, इस स्टोरी का मोरल लेसन क्या था? इस स्टोरी का मोरल लेसन ये था कि हमें दूसरे की लाइफ से अपनी लाइफ को तुलना नहीं करना चाहिए। हमारा रब हमें जो कुछ दिया है हमें उस चीज़ों पे Focus करने की ज़रूरत है। हर इंसान को दूसरे की लाइफ आसान लगती है, हर इंसान को दूसरे की लाइफ मज़ेदार लगती है, लगता है कि अरे वो तो बहुत मज़े में होगा, लेकिन हमें नहीं पता कि वो किस किस चीज़ से गुजर रहा है, उसकी लाइफ में क्या परेशानी है। हमें लगता है कि जो दौलतमंद इंसान है वो खुशहाल होगा, वो बहुत ही खुशी खुशी अपनी ज़िंदगी गुजार रहा होगा, लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं। उसके पास दौलत है वो एक फैक्टर है, लेकिन खुशी सिर्फ दौलत से ही तो नहीं मिलती। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें देखने की ज़रूरत है। तो जो आपके पास है वो आप वो चीज़ों की तुलना दूसरे से ना करें। तो हम लोगों को अपनी लाइफ में किसी से तुलना करने की ज़रूरत नहीं है। जो बड़े लोग हैं, जो कामयाब लोग हैं, जो लोगों ने अपनी ज़िंदगी में कुछ अचीव किया है, उसकी लाइफ से हमें सीखना चाहिए, उसके लाइफ से हमें मोरल लेसन लेने चाहिए और उस रास्ते पे हमें चलकर खुद भी कामयाब होना चाहिए। लेकिन हम हर वक्त दूसरे से तुलना करें, अरे ये मेरे पास नहीं है, उसके पास वो है, ये चीज़ें ऐसा है, उसके पास ऐसा है, वो सुंदर है, मैं सुंदर नहीं हूँ, ये सारी तुलना करने की ज़रूरत नहीं है। इंसान, खुदा ने हर एक इंसान को हर एक इंसान को यूनिक बनाया है, हर एक इंसान में कुछ ना कुछ सलाहियत, कुछ ना कुछ क्वालिटीज़ दिया है। तो हम लोगों को अपने अंदर की क्वालिटीज़, अपने अंदर की सलाहियत को देखना है और उसके अकॉर्डिंग आगे बढ़ना है। हम लोग अपना टाइम, जो लोग कामयाब नहीं है वो क्यों कामयाब नहीं है? क्योंकि वो अपना टाइम सही ढंग से यूटिलाइज नहीं करते। उनका टाइम मैनेजमेंट, Focus Management, ये सब कुछ भी अच्छे ढंग से नहीं चल रहा होता। हम कंसिस्टेंट नहीं होते, हम डिसिप्लिन्ड नहीं होते, हम हार्ड वर्क करते हैं, स्मार्ट वर्क नहीं करते। कोई स्मार्ट वर्क कर रहा है तो हार्ड वर्क नहीं कर रहा है। तो बहुत सारे फैक्टर्स है जो हर फैक्टर्स हम लोग हर एक वीडियो में सीख रहे हैं, रोज़ कुछ ना कुछ अपनी लाइफ में सीख रहे हैं। तो हमें उन बातों को इम्प्लीमेंट करना है और अपने लाइफ को कामयाबी की ओर ले जाना है। सो मेरे दोस्तों, Khud ko paichano, अपनी पहचान खुद बनाओ, किसी को ब्लाइंडली फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। ऊपर वाला सभी लोगों को कामयाबी हासिल करने का एक मौका देता है। हर एक इंसान की लाइफ में वो पल आता है जो वो उसे अच्छे से यूटिलाइज करके वो अपने आप को कामयाबी की ओर ले जा सकता है। सो हमें अपने अंदर की पोटेंशियल को पहचानने की ज़रूरत है, अपने अंदर की क्वालिटी को पहचानने की ज़रूरत है। जिस दिन आप अपने अंदर के पावर को पहचान लिया, अपने अंदर की पोटेंशियल को पहचान लिया और उसी, उसी पावर के साथ, उसी पोटेंशियल के साथ उस रास्ते पे चल पड़े, तो दुनिया में कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं है जो आपको कामयाब होने से रोक सके। हर कामयाब इंसान की स्टोरी पढ़ लें। सभी लोग अपने लगन, मेहनत, hard work, smart work, consistency, discipline, ये सब चीज़ों को फॉलो करके कामयाबी हासिल किया है। एक चाय बेचने वाला देश का प्रधानमंत्री बन सकता है, एक पेट्रोल पंप पे काम करने वाला देश का सबसे अमीर इंसान बन सकता है, एक बस में कंडक्टरी करने वाला बॉलीवुड का सुपरस्टार बन सकता है, एक रेलवे में टीटीई का काम करने वाला इंडियन टीम का कैप्टन बन सकता है। जब ये लोग कुछ बन सकता है तो हम सभी लोग भी कुछ ना कुछ बन सकते हैं। इन सब में जो गुण है, जो क्वालिटी है, वही गुण, वही क्वालिटी आप में भी है। बस फर्क ये है कि इन्होंने अपने ड्रीम के लिए ईमानदारी से, लगन के साथ मेहनत, कंसिस्टेंसी के साथ मेहनत करता रहा और अपने गोल को अचीव किया और अपने आप को कामयाबी हासिल किया। तो हम सभी भी जब ऐसे ही अपने गुण को पहचान लेंगे और कंसिस्टेंसी के साथ काम करेंगे तो हम भी कामयाब हो सकते हैं। सो आप भी ऐसा करते हैं तो आप भी कामयाब हो सकते हैं। लाइफ में सब कुछ आसान है, लाइफ में सब कुछ आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं, बस हमें करने का जज्बा होना चाहिए। अगर हमने एक बार ठान लिया, अगर हमने एक बार कमिटमेंट कर लिया कि हमें ये ड्रीम अचीव करना है और पूरी ईमानदारी के साथ उसे अचीव करने के लिए अपने पावर को लगा दिया, तो हम भी कामयाबी हासिल कर सकते हैं। होप that आपको स्टोरी पसंद आया होगा। अभी के लिए बस इतना ही। मिलता हूँ आप सबसे मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ और इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ, कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you, have a nice day. अल्लाह हम सब का हामी और नासिर हो। जय हिंद, जय भारत।